पिछले महीने बेटी का जन्मदिन मनाने बिहार से आए एक सुपरवाइजर का शव मिला था। परिजन उसे रेलवे स्टेशन छोड़कर गए थे, लेकिन बाद में उन्हें मौत की खबर मिली। जहां शव मिला वो जगह रेलवे स्टेशन से काफी दूर है। ऐसे में ये सवाल खड़ा हुआ कि आखिर सुपरवाइजर इतनी दूर कैसे पहुंचे और क्यों गए। मामले में अब पुलिस ने पीएम रिपोर्ट के बाद हत्या का मामला अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ दर्ज किया है। सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें मृतक सुपरवाइजर अकेले जाते हुए दिख रहा है। पुलिस अधिकारियों ने जांच की बात कही है। विजयनगर थाना पुलिस के मुताबिक मृतक सुधीर कुमार उम्र 26 वर्ष साल निवासी छोटी शिवबाग कॉलोनी खजराना बिहार में निजी कंपनी में सुपरवाइजर था। घटना पिछले महीने 17 अक्टूबर की थी। अनुराग नगर जैन मंदिर गार्डन के पास सुधीर का शव मिला था। मामले में तब पुलिस ने मर्ग पुलिस ने कायम कर लिया था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर पुलिस ने अब अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ धारा 302 के तहत केस दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार बेटी का जन्मदिन होने के चलते वह बिहार से काम से छुट्टी लेकर इंदौर आया था। जन्मदिन मनाने के बाद सुधीर का साला उसे रेलवे स्टेशन छोड़कर आया था। इसके बाद पुलिस ने परिजनों को सूचना दी कि सुधीर का शव अनुराग नगर में मिला है। परिजन और पुलिस के लिए यह पहेली ही बना हुआ है कि सुधीर रेलवे स्टेशन से अनुराग नगर कैसे पहुंचा। सुधीर के शव का पोस्टमार्टम कराया गया तो हत्या का मामला सामने आया है। घटना के बाद पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे खंगाले तो सुधीर फोटोज में अनुराग नगर में अकेले जाते हुए नजर आया। आसपास के रहवासियों से भी पुलिस ने पूछताछ की तो उन्होंने भी कहा कि उसे अकेले जाते हुए ही देखा था। बताया जाता है कि उसके पीछे कुत्ते पड़े थे। वहीं मामले को लेकर विजयनगर एसीपी सोनाक्षी सक्सेना का कहना है कि आरोपी के बारे में पता करवा रहे हैं, जांच चल रही है। पीएम रिपोर्ट में बहुत स्पष्ट तो नहीं केस दर्ज किया है, विवेचना की जा रही है।